Hello everyone, welcome to Math Solution. I am here to solve your maths problem knowing our numbers, chapter number 1. पिछले वीडियोस में मैंने आपको 1.1 एक्सरसाइज कंप्लीट करवा दी है। आज हम स्टार्ट करते हैं 1.2 एक्सरसाइज। Let's start exercise 1.2। First question देखिए, लिखा है a book exhibition was held for 4 days in a school. कि एक स्कूल में 4 दिनों के लिए एक बुक्स की एग्जीबिशन लगाई गई। तो the numbers of tickets sold on the at the counter on the first day, second, third and final day was respectively 1094, 1812, 2050 and 2751. Find the total number of tickets sold on all the 4 days. उसने बोला कि एक स्कूल में एक एग्जीबिशन लगाई गई 4 दिनों के लिए, उसमें जो टिकट सोल्ड की गई हैं वो 4 दिनों में अलग-अलग सोल्ड की गई, सोल्ड की गई हैं। जैसे कि पहले दिन में कितनी थी 1094, सेकंड डे में 1812, थर्ड डे में 2050 एंड फोर्थ डे में 2751। और फिर उसने क्या बोला है, कहता फाइंड द टोटल नंबर, यानी कि हमें उसका टोटल बताना है कि 4 दिनों में कितनी टिकट्स जो है वो सेल की गई हैं। चलिए मैं फिर आपको बताती हूँ सॉल्व करके। तो हम स्टार्ट करते हैं। Tickets sold on first day कितनी हुई थी हमारी 1094। Ticket sold on second day, second day पे हमारी हुई थी 1812। Ticket sold on third day, third day में 2050। नेक्स्ट है ticket sold on fourth day, fourth day पे हमारी थी 2751। तो चलिए यहाँ पे हमने लास्ट में हमें क्या चाहिए था कि टोटल टिकट सोल्ड, यानी कि 4 दिनों में कितनी सोल्ड हुई। टोटल उसने वहाँ पे बोल दिया, उसका मतलब कि हमें इसको प्लस करके बताना है उनको कि 4 दिनों को जितनी जितनी सेल हुई है उनको टोटल कर दो, तो उसका पता चल जाएगा कि 4 दिनों में कितनी सेल हुई टिकट्स की। हम यहाँ पे लिखेंगे टोटल टिकट सोल्ड।
तो चलिए प्लस करते हैं। यहाँ पे प्लस का साइन, फोर और टू सिक्स और वन सेवन, फिर नाइन और वन टेन, फाइव फिफ्टीन और फाइव ट्वेंटी, ज़ीरो यहाँ टू कैरी, एट और टू टेन और seven seventeen, one carry, one two three four five six seven, seven. तो इतनी जो सेल हमारी जो है ना टिकट्स की हुई सेवन सेवन ज़ीरो सेवन चार दिनों के अंदर। तो आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। सेकंड क्वेश्चन में Shekhar is a famous cricket player. Shekhar एक प्रसिद्ध क्रिकेट प्लेयर है। He has so far scored six nine eight zero runs in test matches. उसने स्कोर कर लिए हुए हैं मैचेस में रन्स सिक्स नाइन एट ज़ीरो अब तक टेस्ट मैचेस में। He wishes to complete ten thousand run, लेकिन उसकी इच्छा क्या है कि वो दस हज़ार रन जो है कंप्लीट करना चाहता है। How many more runs does he need, उसे कितने और रन्स चाहिए कि वो दस हज़ार कंप्लीट कर ले, क्योंकि उसने इतने तो कर ही लिए हुए हैं सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड एट्टी, अब उसे टेन थाउजेंड तक चाहिए। तो उसे सॉल्व करने के लिए चलिए चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। Shekhar wishes to complete runs is equal to कितना, टेन थाउजेंड, दस हज़ार रन्स वो चाहता है, ठीक है। और अब तक उसने कितने कर लिए हुए हैं, फिर हम लिखेंगे शेखर स्कोर्ड रन्स। देखो कितने रन्स उसने स्कोर कर लिए हैं, सिक्स नाइन एट ज़ीरो, इसके नीचे लिखेंगे सिक्स नाइन एट ज़ीरो, ठीक है। आगे क्या लिखेंगे, मोर रन्स नीड, क्योंकि उसको कितने चाहिए, या क्या नीड मोर रन्स। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, तो हमें कैसे पता चलेगा, जब हम टेन थाउजेंड में से जितने उसने स्कोर किए हैं रन वो माइनस कर देंगे तो हमारे पास वो स्कोर रन आ जाएंगे जो उसे और चाहिए। तो हम इसको माइनस करते हैं, यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं, ज़ीरो में से ज़ीरो ज़ीरो, अब देखो ज़ीरो में से एट नहीं जा सकता, फिर बोरो करेगा, यहाँ बोरो करेगा, यहाँ टेन हो जाएगा, फिर यहाँ से इसको यहाँ से बोरो करेगा, यहाँ टेन हो जाएगा, फिर ये बोरो करेगा, यहाँ टेन हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे नाइन नाइन रह जाएगा। अब टेन में से एट गए टू, नाइन में से नाइन गए ज़ीरो, नाइन में से सिक्स गए थ्री, और यहाँ पे कुछ नहीं क्योंकि वन ने ऑलरेडी उसको दे दिया था बॉल। अब यहाँ पे थ्री ज़ीरो टू ज़ीरो हमारे पास, यानी कि थ्री ज़ीरो टू ज़ीरो जो रन्स हैं उसे अभी और कंप्लीट करने पड़ेंगे, कितने बनाने के लिए, टेन थाउजेंड।
थर्ड क्वेश्चन में है, in an election the successful candidate registered five seven seven five double zero votes and his nearest rival score three four eight seven double zero votes. वो कहता है क्या कि सक्सेसफुल कैंडिडेट जो जीता है, मतलब जो जीता है उसने कितने वोट रजिस्टर्ड किए थे, ये five seven seven five double zero, और जो उसका राइवल उसके अगेंस्ट खड़ा था यानी कि ऑपोजिट जो खड़ा था उसने कितने स्कोर किए थे, three four eight seven double zero. तो इतने उसने वोट स्कोर किए। By what margin did the successful candidate win the election. अब हमें ये बताना कितने मार्जिन से जो सक्सेसफुल कैंडिडेट है जिसने जो इलेक्शन जीता है वो कितने मार्जिन से जीता, यानी कितने वोट्स उसने ज़्यादा प्राप्त किए कि वो जीत गया। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं, हम इसको सॉल्व करते हैं। हम लिखेंगे सक्सेसफुल कैंडिडेट स्कोर, या रजिस्टर्ड लिख लो या स्कोर लिख लो, कुछ भी लिख लो, हम रजिस्टर्ड भी लिख सकते हैं। रजिस्टर्ड वोट्स कितने, five double seven five double zero. तो उसने बोला कि जो उसका नियरेस्ट राइवल है वो नियरेस्ट राइवल लिखेंगे, राइवल स्कोर्ड वोट्स कितने हैं उनके हैं three four eight seven double zero. अब यहाँ पे कैसे हमें पता चलेगा, जब हम सक्सेसफुल कैंडिडेट के वोट्स में से राइवल के वोट्स माइनस कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि कितने वोट्स से वो जीता। कैसे हम यहाँ पे नीचे कर लेते हैं, यहाँ पे है ना क्लियर आ जाएगा आपको। Five double seven five double zero three four eight seven double zero. जिसको ना पता चले वो पीछे से शुरू कर ले, ताकि वो गलती ना हो कि नीचे कैसे लिखा, गलती से ना लिखा जाए आपसे, ठीक है। जीरो में से जीरो गए, जीरो, जीरो में से जीरो, अब फाइव में से सेवन नहीं जा सकते, बोरो करेगा, यहाँ पे फिफ्टीन हो जाएगा, यहाँ पे सिक्स हो जाए। फिफ्टीन में से सेवन माइनस करो, अब सेवन से शुरू कर लिया करो, सेवन है हमारे पास, एट से शुरू कर लो, eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen, eight आ गया, यहाँ पे हम एट लिख देंगे। अब सिक्स में से एट फिर नहीं जा सकता, फिर वो बोरो कर लेगा, यहाँ पे सिक्स आ जाएगा, यहाँ पे सिक्सटीन हो जाएगा। सिक्सटीन में से एट गए, अब नहीं आता, आप ऐसे कर लो, एट में से आगे स्टार्ट कर लो, nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen, eight आ गया। चलो हम यहाँ पे एट लिख देते हैं। अब सिक्स में से फोर तो लेस हो ही जाएगा, यहाँ पे टू आ जाएगा, और यहाँ पे फाइव में से थ्री जाएगा तो टू आ जाएगा।
तो हम कॉमास पुट करेंगे कैसे? थ्री के बाद टू के बाद। तो हमारे पास इतना आ गया two two eight eight double zero, यानी कि इतने वोट से वो कैंडिडेट अपने नियरेस्ट राइवल से, यानी अपने ऑपोजिट खड़े होने वाले पर्सन से वो जीत गया। नीचे ऐसे लिखेंगे मार्जिन ऑफ सक्सेसफुल कैंडिडेट। तो किसने से जीता? Two two eight eight double zero, commas put करते हैं, ठीक है। तो इतने से जीता two two eight eight double zero से। फोर्थ क्वेश्चन में Kirti book store sold books worth rupees two lakh eighty five thousand eight hundred ninety one in the first week of June. जून के पहले हफ्ते में कीर्ति बुक स्टोर ने इतने रुपीस की जो बुक्स हैं वो सेल करी, कितनी? Two lakh eighty five thousand eight hundred ninety one की। And books worth rupees four lakh seven hundred sixty eight in the second week of month, यानी कि मंथ के दूसरे वीक में उसने four lakh seven hundred sixty eight rupees की जो है बुक्स उसने सेल करी। आगे क्या कहता है, how much was the sale for the two weeks together. और उसने बोला है कि इन दो हफ्तों में इकट्ठे कितने रुपयों की उसने बुक सेल करी। पहले हम इतना ही क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, फिर आगे चलते हैं। चलिए इतना सॉल्व करते हैं। फिर हम लिखेंगे books, books sold in first week, ठीक है, ऐसे लिख देना क्योंकि आपके एग्जामिनर को पता चल जाएगा, आपको क्वेश्चन का पता चल चुका है। तो कितने रुपयों की करी? Two eight five eight nine one rupees की, ठीक है। फिर हम लिखेंगे books sold in second week. Second week में कितने रुपीज़ की करी उसने? Four zero zero seven six eight की। अब उसने हमारे बताया टुगेदर इकट्ठे उसने कितनी सॉल्व करी, तो हमने कितनी से, कितने की सेल करी? टोटल बुक्स सोल्ड। अब इसका हम प्लस कर देंगे, एट और वन नाइन, नाइन और सिक्स कितने होते हैं? फिफ्टीन, वन, एट और वन नाइन, नाइन और सेवन कितने, अगर आपको नहीं आता हो ना कंप्लीट तो आप इसे फिंगर्स पे भी कर सकते हो। जैसे एट और वन नाइन हो गया, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen और सिक्सटीन हो जाएगा। यहाँ पे हम सिक्स लगा देंगे, यहाँ वन, फाइव और वन सिक्स हो जाएगा, यहाँ एट का एट हो जाएगा, फोर और टू सिक्स हो जाएगा। यानी कि इतने रुपीस की जो है ना उसने बुक्स जो हैं वो सेल करी इकट्ठे दोनों हफ्तों में। यहाँ पे हम कॉमर्स लगा देते हैं थ्री के बाद टू के बाद।
इतना क्वेश्चन हमने अब तक सॉल्व कर लिया। आगे उन्होंने क्या कहा है, in which week was the sale greater and by how much. उसे बोला कि किस वीक में उसने सबसे ज़्यादा रुपयों की बुक्स सेल करी हैं और कितने रुपयों की ज़्यादा। यानी कि मान लीजिए आपको बताया है उसने फर्स्ट वीक में इतने की करी, सेकंड वीक में इतने की करी, तो आपको पता होना चाहिए कि किस वीक में उसने ज़्यादा रुपीज़ की करी। हम यहाँ पे देख लेते, देखो पहले हमने सॉल्व किया है जो, वहीं से चेक कर लेते हैं कैसे। Books sold in first week two lakh eighty five thousand eight hundred ninety one की। Books sold in second week में four lakh seven hundred sixty eight, यानी कि यहाँ पे टू लाख है, यहाँ फोर लाख है, यानी कि फोर लाख वाला बड़ा है। तो हम उसको कैसे चेक करवाएंगे, कैसे सॉल्व करेंगे? देखो हम क्या करेंगे, फोर लाख वाला ऊपर लिख देंगे। अब हम यहाँ पे नाउ लिख लो चाहे कि अब हम इसके बाद क्या करने वाले हैं। तो देखो हमारे पास कितना है, फोर लाख वाला ऊपर लिखते हैं four double zero seven six eight. बड़ी फिगर हो ना, पीछे से शुरू कर दिया करो, आपसे गलती नहीं होगी। One nine eight five eight two. अब हम इसको माइनस करेंगे, जब माइनस करेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि कितने के, how much भी बोला ना उसने, देखो how much यानी कितना। एट में से वन गए सेवन, अब सिक्स में से नाइन नहीं जा सकता, आप यहाँ पे सिक्सटीन हो जाएगा, इससे बोरो जो कर लिया यहाँ सिक्स हो जाएगा। सिक्सटीन में नाइन माइनस करेंगे, नाइन के बाद देखो ऐसे आप सॉल्व कर सकते हो। नाइन के बाद हम काउंट करना शुरू कर देते हैं, ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen, यानी सेवन हो गया, यहाँ सेवन आ जाएगा। अब यहाँ से देखो ज़ीरो तो इसको दे नहीं सकता, तो पहले ये वाला ज़ीरो जब फोर से बोरो करेगा, यहाँ टेन हो जाएगा, फिर यहाँ टेन हो जाएगा, यहाँ नाइन हो जाएगा, यहाँ नाइन हो जाएगा और यहाँ पे सिक्सटीन हो जाएगा। तो सिक्सटीन में से एट गए, अब देखो फिर से नहीं होगा, वैसे तो एट ही आएगा, फिर भी एट के बाद nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen, eight ही आया ना, देखो एट आ गया, तो यहाँ पे हम एट लिख देंगे। अब नाइन में से फाइव गए, फाइव से आगे स्टार्ट कर दो, six seven eight nine, four हो गया, फोर लिख दो। इसी तरह से नाइन में से एट गए, ये तो पता ही है आपको, वन हो जाएगा। यहाँ थ्री बच गया था, ये भी लिखना था ना, फोर ने इसको दिया था, यहाँ पे थ्री बच गया था, थ्री में से टू गए, वन आ जाएगा। तो यानी कि इतने रुपीस की ज़्यादा जो सेल हुई है वो कब हुई है, सेकेंड वीक में ज़्यादा हुई है। तो यहाँ पे हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है, यानी ये इतनी ज़्यादा जो पैसों की उसने सेल करी है सेकंड वीक में। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन में हमारे पास क्या दिया उसने, क्या बोला है, find the difference between the greatest and the least number, यानी ग्रेटेस्ट बड़ा लीस्ट छोटा, ठीक है, number that can be written using the digits, कि इनको बन, अ, बनाना है हमने ये वाले डिजिट लेकर, कैसे, six two seven four three each only once. आपने क्या करना है, इन्हीं डिजिट्स को लेकर आपने एक ग्रेटेस्ट नंबर बनाना है, एक स्मॉलेस्ट नंबर बनाना है, यानी कि कोई भी डिजिट जो है वो दोबारा दोबारा रिपीट भी नहीं होना चाहिए। तो चलिए सॉल्व करते हैं फिर। तो चलिए फिर डिजिट्स लिख देते हैं जो कि हमें दिए गए हैं बुक्स में, six comma Two comma seven comma four comma three. इसी से हमें ग्रेटेस्ट बनाना है और इसी से हमें स्मॉलेस्ट बनाना है। तो स्टार्ट करते हैं ग्रेटेस्ट नंबर, बस इधर ऐसे ही लिख देना, बस ग्रेटेस्ट नंबर कैसे बनेगा। पहले सबसे पहले सेवन है, सिक्स लेंगे, फिर उससे छोटा फोर है, उससे छोटा थ्री है, उससे छोटा टू है। अब स्मॉलेस्ट, स्मॉलेस्ट में उल्टा हो जाएगा, ये छोटा वाला पहले आ जाएगा, two three four six seven, यही है ना। और उसके बाद उसने क्या बोला है कि इनका डिफरेंस निकालना है, यानी कि हम यहाँ पे लिखेंगे डिफरेंस, ठीक है, माइनस कर देंगे। दो में से सात नहीं जा सकते। अब क्या करेंगे हम यहाँ पे टू ने लिया इससे, यहाँ पे ट्वेल्व हो गया, यहाँ पे टू हो गया। ट्वेल्व में से सेवन को लेस करिए, सेवन से आगे काउंट करना शुरू कर दीजिए, जैसे हमने पहले बताया, हम वैसे ही करेंगे बच्चों के जैसे, ठीक है ना। Seven eight nine ten eleven twelve, यानी कि फाइव बच गए हमारे पास, ट्वेल्व में से सेवन गए फाइव। अब यहाँ पे हमारे पास कितना है सिक्स, टू में से सिक्स नहीं जा सकता, फिर ये बोरो कर लेगा, यहाँ पे आ जाएगा थ्री, यहाँ पे आ जाएगा ट्वेल्व। अब ट्वेल्व में से सिक्स गए, सिक्स के आगे शुरू कर दो, अपने आप काउंट हो जाएगा seven eight nine ten eleven twelve, six बच गए, सिक्स यहाँ पे लिख दो। अब थ्री में से फोर फिर नहीं जा सकता, फिर सिक्स से वो बोरो करेगा, यहाँ थर्टीन हो जाएगा, यहाँ फाइव हो जाएगा। थर्टीन में से फोर गए, फोर से आगे काउंट करें, five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen, nine आ गया तो हम नाइन लिख देंगे। अब जब फाइव में से थ्री तो चला जाएगा बड़े आराम से, यहाँ पे टू आ जाएगा। सेवन में से टू गए कितने, टू में से आगे स्टार्ट कर दो, three four five six seven, five आ जाएगा। यानी कि दोनों का डिफरेंस जो है वो ये है हमारे पास, फाइव टू नाइन सिक्स का दोनों का डिफरेंस है। तो अब आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया ना। बस इतना है कि डिजिट्स उसने दिए हैं, उसमें से ग्रेटेस्ट नंबर निकालना है, उसको स्मॉलेस्ट नंबर बनाना है, और ये ध्यान रखना कि कोई गलती ना हो जाए। यहाँ से आपने पहले डिजिट अपने पास लिख के रख लेने हैं, बुक में से लिखने के बजाय आप कॉपी पे प्रॉपर उतार लो, तो आपसे गलती भी नहीं होगी वहाँ पे भी।
यहाँ तक हमारे फाइव क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। अगर आपको यहाँ मैंने इतना क्लियरली आपको बता दिया है, अगर फिर भी आपको ना पता चले तो इसको रीप्ले करके देख लें। और जो लास्ट 1.1 एक्सरसाइज का जो है लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आपको पता चल जाएगा, वहाँ से आप नोट कर सकते हैं। Thank you, have a nice day.